हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari Job 24 में। तो फ्रेंड्स, BSTC 2023 की जो काउंसलिंग है उसका अपवर्ड मूवमेंट का साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो सेकेंड लिस्ट है वो भी जारी कर दी गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, आपने अपवर्ड मूवमेंट के अप्लाई किया है और सेकेंड लिस्ट के आपको यहाँ पर इंतजार कर रहे थे स्टूडेंट, तो दोनों का इंतजार खत्म हो चुका है, आपकी सेकेंड लिस्ट जारी कर दी गई है। और इसको लेकर मैंने आपको एक वीडियो उपलब्ध करवा दिया है जिसकी में आप अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट साथ में सेकेंड लिस्ट का रिजल्ट आप कैसे चेक कर पाएंगे, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSTC second list की कट ऑफ के बारे में, कैटेगरी वाइज डिटेल्स में बात करेंगे, जो कि ST, SC, OBC, MBC, EWS या फिर जनरल कैटेगरी की यहाँ पर कट ऑफ कितनी देखने को मिल रही है, यानी कि कितने नंबर पर आपको यहाँ पर सेकंड लिस्ट में आपको कॉलेज मिल रहा है, इसकी अनुमानित मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो इन्फॉर्मेशन आपको देने वाला हूँ कट ऑफ की, आपकी कमेंट के हिसाब से मिलने वाले हैं, ठीक है। आपने चाहे झूठ लिखा हो या फिर सच, ठीक है, आप ही के हिसाब से आपने जो नंबर यहाँ पर शेयर किए हैं उसी के हिसाब से मैं आपको अपनी जो कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज आपको सेकेंड लिस्ट की कट ऑफ दिखाने वाला हूँ। आप यहाँ पर जितने ज़्यादा डेटा यहाँ पर शेयर करेंगे, जितनी ज़्यादा अपनी category wise male female wise अपनी नंबर्स यहाँ पर शेयर करेंगे, उतने नंबर उतनी अच्छी आपको कट ऑफ देखने को मिलेगी, ठीक है। यानी कि एक्यूरेट डेटा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि एक्चुअल में आपको कितने नंबर पर कॉलेज मिल रहा है। तो जितना डेटा है उसी के एनालिसिस के आधार पर आपको सेकंड लिस्ट की कट ऑफ में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और साथ ही साथ बात करने वाले हैं जिनको नया कॉलेज अलॉट हुआ है, यानी कि सेकंड लिस्ट में कॉलेज मिला है या फिर अपवर्ड मूवमेंट में कॉलेज मिला है, ठीक है। तो ऐसे कैंडिडेट को आगे क्या करना होगा उस पर भी मैंने आपको कंप्लीट वीडियो बना रखा है। और इसके साथ नेक्स्ट बात करेंगे कॉलेज मिला है या नहीं मिला है तो अब आपको क्या करना होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में छोटी सी जानकारी मैं आपको उपलब्ध करवा देता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको जो लिस्ट जारी की गई है कि आपको यहाँ पर अपवर्ड मूवमेंट में बहुत सारे स्टूडेंट ये इंतजार कर रहे थे कि जिनको अपवर्ड मूवमेंट के दौरान कॉलेज मिला है तो कैसे चेक कर पाएंगे, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ पर लॉगिन करेंगे, लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपका जो बॉक्स वाला ऑप्शन है वो ओपन हो जाता है, ठीक है, इस तरह के, ठीक है, जिसमें आपको यहाँ पर प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें आपको यहाँ पर देख सकते हैं जिनको कॉलेज मिला कौन से राउंड के अनुसार आपको कॉलेज मिला है वो राउंड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर एक और लिस्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी जिन्होंने पहले कॉलेज मिल चुकी है फर्स्ट राउंड में, फर्स्ट काउंसलिंग में, तो वहाँ पर आपको यहाँ पर राउंड 1 आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो राउंड 1 में आपको पहली लिस्ट यहाँ पर पहले कॉलेज मिल चुकी थी, लेकिन जिन्होंने अपवर्ड मूवमेंट के लिए अप्लाई किया है तो उनकी कॉलेज 1 राउंड से दूसरे राउंड में भी आपको कॉलेज चेंज हो चुकी है और नई कॉलेज का नेम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, पुराने कॉलेज का नेम आपको राउंड 1 में देखने को मिलेगा। तो इस तरह से अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट आप चेक कर पाएंगे, इसके बारे में मैंने आपको पहले उपलब्ध करवा दिया है, ठीक है।
बात करते हैं यहाँ पर देखते हैं कट ऑफ के बारे में। तो मैंने आपको बताया है कि जो एसटी वाली जो कैंडिडेट हैं, यहाँ पर देखते हैं एसटी वाली जो कैंडिडेट है इनको यहाँ पर जो मैंने अभी बताई उसकी जानकारी है, इसमें 357 पर आपको यहाँ पर जो है कॉलेज मिला है। कहने का मतलब एसटी के यहाँ पर कट ऑफ के बारे में बात की जाए तो 360 प्लस आप यहाँ पर मानकर चल सकते हैं, ठीक है। इसी के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको category वाइज कट ऑफ बता देता हूँ, ठीक है। एससी, एसटी और ओबीसी की, ठीक है, एसटी, ओबीसी और इसके बाद एसटी की बात की जाए तो एसटी की लगभग आपको यहाँ पर 360 पर कॉलेज मिल रहा है। किन को मिल रहा है, किसी को नहीं भी मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर 360 हो गई। और यहाँ पर एससी की बात की जाए तो 370 हो जाएगा। और यहाँ पर ओबीसी की बात की जाए तो यहाँ पर 380 प्लस वाली कैंडिडेट को यहाँ पर कॉलेज मिल रहा है सेकेंड राउंड में, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो जनरल की यहाँ पर 390 प्लस वाले जिसके मार्क यहाँ पर आ रहे हैं उनको कॉलेज मिल रहा है। जो मैंने ये कट ऑफ बताई है, ठीक है, ये आपके मार्क, आपने जो भी यहाँ पर मार्क्स शेयर किए हैं उसी के हिसाब से मैंने यह जानकारी आपको उपलब्ध करवाई है, ठीक है। और इसके बाद जो मैंने यहाँ पर जो नंबर बताए इसमें एक बहुत सारे स्टूडेंट को कॉलेज में नहीं मिला है। जैसे कि बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं ओबीसी वाले मैंने बहुत सारे कमेंट भी ये भी बताए कि यहाँ पर 381 पर कॉलेज नहीं मिला है या फिर 384 यहाँ पर इसका नंबर आ रहा है तो उनको कॉलेज नहीं मिला है। उसका कारण है कि उन्होंने जो कॉलेज का प्रेफरेंस है वो कम भरा होगा, ठीक है, इसलिए उनको कॉलेज नहीं मिला है, ठीक है। मैंने आपको जो कॉलेज का प्रेफरेंस एंड काउंसलिंग करते समय मैंने आपको बताया कि आपको अधिक से अधिक कॉलेज भरना है कि यदि आपको कॉलेज 1 नंबर का मिलना होगा, 2 नंबर का मिलना होगा तो यही में से आपको कॉलेज मिलेगा। आपको 100 कॉलेज मिलेंगे तो 100 वाला नहीं मिलेगा। आपके नंबरों के हिसाब से आपको ऊपर की कॉलेज अलॉट की जाती है, नंबर 1 से स्टार्ट की जाती है, ठीक है। तो मैंने आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड करवाई थी। आपने ये गलती कर दी तो आपको कॉलेज मिलने के कम चांसेस रह जाते हैं कि आपको अच्छे नंबर होने के बावजूद भी आपको कॉलेज नहीं मिलता है, यही सबसे बड़ा कारण होता है। और बात की जाए तो यहाँ पर कट ऑफ के बारे में कि कम नंबर वालों को भी मिल रहा है, यानी कि यहाँ पर जैसे 357 वाले कैंडिडेट को मिल चुका है एसटी में, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि यहाँ पर 360 हमारे नंबर है तो कॉलेज नहीं मिला है, ठीक है। तो अलग अलग यहाँ पर कॉलेज की कट ऑफ अलग अलग आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो उसी के साथ यहाँ पर कट ऑफ रहती हैं, किसी भी पिक्स से कट ऑफ नहीं रहती हैं, कट ऑफ के 1-2 नंबर आगे पीछे होते रहते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको कट ऑफ के बारे में बता दिया है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने आपको बात की है कि आपको जिनको कॉलेज मिला है उनको क्या करना होगा, आपको 13,555 की फीस आपको जमा करवानी होगी, डॉक्यूमेंट्स आपको जमा करवानी होगी। इसके बाद आपको यहाँ पर कॉलेज आकर डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर जमा करवाना होगा, ठीक है। ये दोनों काम करने के बाद इसके बाद आपको वेबसाइट पर जाकर प्रिंट अलॉटमेंट लेटर आपको निकालना होगा, उसको कॉलेज आकर आपको जमा करवाना होगा, ठीक है। और जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको यहाँ पर आपको थर्ड लिस्ट का आपको यहाँ पर वेट करना है। थर्ड लिस्ट में यहाँ पर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर एसटी की कितनी नंबर होने चाहिए, ठीक है। वही आपके यहाँ पर 360 प्लस 55 या कम से कम मानकर चले एसटी में 355 आपके नंबर हैं तो आपको वेट कर लेना है। और इस हिसाब से अपनी category वाइज अपने 10-5 नंबर आपको बढ़ाकर चल सकते हैं। और जनरल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं 390 ही आपके यहाँ पर 390 या फिर 325 ही आपके नंबर आ रहे हैं, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है थर्ड लिस्ट का, ठीक है। और 2023 BSTC की भी तैयारी में लगे रहना है। यदि आपको नंबर नहीं आता है तो उसमें आपको अच्छे खासे नंबर आपको गेन करने होंगे, तभी आपको BSTC 2023 में आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने जो मार्क हैं वो कमेंट में छाप देना, ठीक है। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।